नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक बेहद खूबसूरत ग्राउंड Garden Visit कराने जा रहा हूँ, जिसे देखकर आप इंस्पायर हुए बिना नहीं रह सकते हैं और साथ ही यहाँ पर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक्चुअली दोस्तों, ये खूबसूरत Garden दिखाने का मेरा उद्देश्य ये है कि आप इसे देखकर बहुत कुछ सीख सकते हैं। किसी भी Garden को खूबसूरत लुक देने के लिए क्या-क्या करनी चाहिए, प्लांट किस तरह लगाना चाहिए, साफ़ सुथरा वेल मेंटेन कितना महत्वपूर्ण है, यहाँ पर ये सभी बातें देखने को मिलेगी। और ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ बताकर ही सिखाया जा सकता है। सीखने वाले तो देखकर ही सीख जाते हैं और देखकर सीखने की क्षमता आप में नहीं है तो आप इस क्षेत्र में कुछ खास नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि डुरांटा प्लांट का बॉर्डर के नीचे कैबेज प्लांट और फिर किनारे सफ़ेद छोटे-छोटे स्टोन की लाइनिंग की वजह से कितना खूबसूरत दिख रहा है। साथ ही इम्पेंसल प्लांट का बेड और पीछे बम्बू का घेरा बना देने से Garden का ये कोना कितनी खूबसूरती बिखेर रही है। यही सब तो सीखने की ज़रूरत है। और यहाँ पर सामने का बरामदा भी काफ़ी सज धज के तैयार है और ढेर सारे खूबसूरत सजावट के साथ डुरांटा प्लांट का बॉर्डर को देख लीजिए। अक्सर सभी खूबसूरत Garden में इस प्लांट का बॉर्डर देखने को मिलेगा, लेकिन इसे देखने का मतलब ये नहीं कि हम ऐसा ही लुक क्रिएट करें, हम इससे भी बेहतर बना सकते हैं जिससे कि Garden और भी बेहद खूबसूरत दिखने लगे। और हमने ऐसा ही किया, जिसकी एक छोटी सी झलक दिखाना तो लाजमी है। तो यहाँ पर ये मेरा Garden लुक देख सकते हैं और यहाँ पर हमने डुरांटा प्लांट का एक बेहद खूबसूरत लुक तैयार कर दिया। तो देखने का मतलब ये हुआ कि हम देखकर और भी कुछ बेहतर कर सकें। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और वापस चलते हैं फिर वहीं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये डुरांटा प्लांट का बॉर्डर बिल्कुल सीधी आकार में है। तो कहने का मतलब ये है कि इस तरह का Garden जो कि बेहद खूबसूरत दिख रही है, इससे भी बढ़िया कुछ करने का जज्बा होनी चाहिए। और यहाँ पर सीखने के लिए ये बातें हैं कि किसी भी Garden में बॉर्डर का होना क्यों ज़रूरी है। और यहाँ पर एक बॉर्डर नहीं बल्कि तीन-तीन बॉर्डर लुक दिया गया है। एक तो डुरांटा प्लांट, फिर नीचे कैबेज प्लांट का और फिर उसके बाद सफ़ेद छोटे-छोटे स्टोन। तो इस तरह Garden को खूबसूरत बनाने में इन सब बातों का ख्याल रखना चाहिए, जैसा कि आप देखकर समझ सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लांट को स्टैंड पर कितनी खूबसूरती से सजाया गया है। साथ ही कलरफुल पॉट और नीट एंड क्लीन स्टैंड, कहीं कोई दाग धब्बा नहीं। यही तो होना चाहिए और यही सब सीखने की ज़रूरत भी है। साफ सफाई का इतना ध्यान एक खूबसूरत गार्डनर की पहचान है। और दोस्तों, किसी तरह का दाग धब्बा नहीं होना ये बहुत बड़ी बात है और इस बात की प्रेरणा लेने की ज़रूरत है। किसी भी तरह का दाग धब्बा पूरे Garden लुक को ख़राब कर देता है।
और यहाँ पर जिनिया प्लांट के ढेर सारे फूल एक बेड की तरह सजे हुए हैं। यही तरीका भी है लगाने का। और इस तरह एक खूबसूरत नज़ारा हमें देखने को मिल रहा है। छोटे छोटे सफ़ेद स्टोन अपनी एक अलग खूबसूरती बिखेर रही है और यहाँ पर एक कॉर्नर पर डॉग फ्लावर का बेड और पास में ये शानदार फ्लावर स्टैंड से भी खूबसूरती बढ़ गई है। और अब आप यहाँ पर ढेर सारे जिनिया प्लांट के फूल देख सकते हैं, जो लंबे समय तक खिली रहती है। इस तरह ढेर सारे जिनिया प्लांट का बेड तैयार कर आप अपने गार्डन को बेहद खूबसूरत लुक प्रदान कर सकते हैं। और यहाँ पर यह रहा पिटूनिया की टिकोटी वैरायटी, जो पॉट में काफ़ी डिसिप्लिन के साथ फैलती है। और ये निमुलस प्लांट है और पास में ये सिलोसिया का खूबसूरत बेड। और यहाँ पर सामने आप देख सकते हैं कि डहेलिया प्लांट को डिसिप्लिन में रखने के लिए बांस का खूंटा लगा दिया गया है और साथ में धागे का घेरा। ये इसलिए लगा दिया गया है कि प्लांट इधर उधर झुके नहीं। बहुत ही यूनिक आइडिया हमें यहाँ सीखने को मिला। और दोस्तों, बीच में एक खूबसूरत स्टैंड भी गार्डन की शोभा को दुगनी कर देती है। और यहाँ पर पिटूनिया का बेड कितनी खूबसूरत लुक दे रही है। और इसी तरह मेरी गोल्ड को अलग अलग बेड बनाकर लगाया गया है। तो इस तरह लगाने से गार्डन की रौनक कुछ अलग ही दिखती है। और फूलों के अलावे कुछ खूबसूरत वस्तुएँ भी गार्डन के लुक को बेहद खूबसूरत बना देती है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये अशोक चक्र की वजह से गार्डन की खूबसूरती कुछ अलग ही दिख रही है। साथ ही हैंगिंग बास्केट का होना भी ज़रूरी है। वो गार्डन भी क्या जहाँ हैंगिंग प्लांट ना हो। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बम्बू के छोटे छोटे टुकड़े से किस तरह गार्डन को डेकोरेट किया गया है। यही सब तो सीखने की ज़रूरत है। और बीच में इम्प्रेशन प्लांट का बेड बना दिया गया है। तो इस तरह छोटे छोटे फ्लावरिंग प्लांट का बेड बनाकर कुछ इस तरह से गार्डन को खूबसूरत लुक दिया जा सकता है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये जीनिया प्लांट का बेड बनाया गया है, जो देखने में बेहद खूबसूरत लगता है। तो ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ ज़्यादा वैरायटी के प्लांट नहीं है, इसके बावजूद भी गार्डन की खूबसूरती देखने लायक है। तो हमारी सोच भी कुछ ऐसी ही होनी चाहिए कि चार पांच वैरायटी के प्लांट को ही भरपूर मात्रा में लगाकर कुछ इस तरह ही अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, धन्यवाद।